Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे हरे मटर से दाल। और हरे मटर की जो दाल होती है काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है और अभी सीज़न भी है तो खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी इस दाल को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर लिया है एक किलो मटर को हमने छील कर ले लिया है, जिसमें 500 से 600 ग्राम दाना निकल गया है और चार हरी मिर्च। यहाँ हमने दो गिलास पानी लिया है प्रेशर कुकर में, उसमें हम मटर डाल देंगे और नमक और हल्दी डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच हल्दी पाउडर। और थोड़ा सा हम तीन से चार ड्रॉप ऑयल डाल देंगे और ढक्कन बंद करके सीटी लगाकर इसमें हम पाँच से छः सीटी हम मीडियम फ्लेम पे लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने मटर को उबाल लिया है, पाँच से छः सीटी लगा लिया है मीडियम फ्लेम पे। और आप चेक भी कर सकते हैं, मटर हमारा बहुत ही अच्छे से गल चुका है और इसका हमने पानी निकाल दिया है। और अब इसको हम, ये जो मथनी होता है इससे हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, काफ़ी अच्छा सा दाल में टेस्ट आता है, क्योंकि मटर जो है वैसे दाना दाना सा रहता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। तो हम इसको दो तीन मिनट तक इस तरीके से मथ लेते हैं, मिला लेते हैं इसको। और इसके बाद हम इसमें जो जो हमने इसका पानी निकाला था ये हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ हमने जितना पानी था दाल का सारा मैं डाल दूँगी इसमें। इस दाल को आप थोड़ा सा गाढ़ा ही बनाएं, ज़्यादा पतला दाल ये अच्छा नहीं लगता है। हरे मटर का जो दाल होता है ये गाढ़ा गाढ़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इस दाल में तड़का लगाएंगे। यहाँ हमने गैस पर एक कढ़ाई रखा है, इसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। यहाँ एक छोटी चम्मच जीरा। फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा है। दो तेज़पत्ता और ये थोड़ा सा है अदरक को हमने काट कर डाला है, अदरक लहसुन बारीक काट कर। दो से तीन हरी मिर्च, इसमें आप सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। इन सारे चीज़ों को हम ब्राउन होने देंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। हमने यहाँ एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके ले लिया है। प्याज को भी हम हल्का ब्राउन होने देंगे।
इसके बाद इसमें हम टमाटर डाल देंगे और एकदम लो फ्लेम पे हम इसको टमाटर को अच्छा सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। तो यहाँ हम टमाटर को छोड़ देते हैं सॉफ्ट होने के लिए। और यहाँ हमारा टमाटर बहुत ही अच्छे से गल चुका है। तीन से चार मिनट का समय लग जाता है टमाटर को गलने में। और इसमें थोड़ा सा हल्दी हम और डालेंगे, बिल्कुल चुटकी भर, और आधा चम्मच लाल मिर्च। तो ये थोड़ा सा हम तीखा बनाएँगे। अगर आप तीखा पसंद नहीं करते हैं तो लाल मिर्च ना डालें। और मसाला हमारा खूब अच्छे से तड़का जो है पक चुका है तो अब इसमें हम दाल डाल देंगे। फ्लेम को हमने लो पे ही रखा है और इसको हम अच्छे से मिला देंगे। हमारा दाल में जो है तड़का लग चुका है और ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे और इसको भी हम मिक्स कर देंगे और बस अब हमारा दाल जो है रेडी है, हरे मटर का दाल। काफ़ी टेस्टी बना है। बस अब हमें कुछ नहीं करना है, गैस को हम कर देंगे अब ऑफ़। इसको आप चावल के साथ खाइए, काफ़ी टेस्टी लगता है। और हरे मटर का दाल जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद है मुझे भी और काफ़ी टेस्टी भी लगता है तो आप भी इसको एक बार ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।